हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel target entrance exam यानी कि टी डबल ई पर। आइए सभी हमारे साथ जुड़ जाइए। जैसे कि आपके बीएड एंट्रेंस की तैयारी हम कराते ही हैं, तो वैसे ही आज से आपकी क्लास को शुरू किया जा रहा है दोबारा से। तो आप लोग हमारे साथ जुड़ते रहिए और अपनी प्रैक्टिस को बरकरार रखिए, आपका एग्ज़ाम भी आने ही वाला है। तो चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हुए आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आपको पता है हमारे चैनल पर आपको प्रीवियस ईयर भी प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, तो आप लोग उनको भी आराम से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, जिसमें आपको Discount भी मिल रहा है पंद्रह परसेंट का और आपको जो है पाँच Model पेपर बिल्कुल फ्री मिल रहे हैं और बहुत ज़्यादा महंगे भी नहीं हैं, आपको सिक्सटी नाइन रुपीज़ में Model पेपर प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, ठीक है, तो आप लोग उनको ख़रीद सकते हैं। तो चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हुए आगे बढ़ते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन हो जाएगा। ये हमारी सामान्य ज्ञान की क्लास होती है, तो पहले भी होती थी जो कि बीच में नहीं हो पा रही थी, अब डेली हुआ करेगी। तो हमारी आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा, द मिडनाइट चिल्ड्रेन के लेखक कौन थे? मतलब ये जो बुक है मिडनाइट चिल्ड्रेन, इसके लेखक कौन थे? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा हमारा अरुंधति राय, बी ऑप्शन हो जाएगा सलमान रुश्दी, सी ऑप्शन हो जाएगा सलमान खुर्शीद और डी ऑप्शन हो जाएगा शशि थरूर। तो कौन से क्या हो जाएगा हमारा जो लेखक थे वो कौन हो जाएंगे? सलमान रुश्दी, यानी कि द मिडनाइट चिल्ड्रेन के लेखक कौन थे? सलमान रुश्दी, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा। सेकंड में हमसे पूछा गया है इंडियन सुपर लीग में फुटबॉल के विजेता कौन है? ऑप्शन ए हो जाएगा Hyderabad A F C, Hyderabad A F C, B हो जाएगा ए टी के मोहन बागान, सी हो जाएगा Chennaiyin S, Chennaiyin F C और डी हो जाएगा हमारा बंगलुरु एफ सी। मतलब क्या पूछा गया है, इंडियन सुपर लीग जो फुटबॉल हुआ था उसके विजेता कौन हो जाएंगे हमारे? तो पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, कौन हो जाएंगे हमारे? हैदराबाद एफ सी, ठीक है, कौन हो जाएंगे? हैदराबाद एफ सी। इसमें क्या होता है, इस सुपर लीग में क्या होता है, ग्यारह टीमें खेलती हैं, ठीक है, और दो हज़ार बाईस के विजेता कौन थे? हैदराबाद एफ सी, ठीक है, तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा। थर्ड में हमसे पूछा गया है मिस यूनिवर्स दो हज़ार इक्कीस का आयोजन किस देश में हुआ था? मिस यूनिवर्स दो हज़ार इक्कीस का आयोजन जो हुआ था वो किस देश में हुआ था? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा हमारा इलियट इजराइल, बी ऑप्शन हो जाएगा हमारा लंदन इंग्लैंड, सी ऑप्शन हो जाएगा केपटाउन दक्षिण अफ्रीका, या फिर डी ऑप्शन हो जाएगा हमारा कैनबरा, ऑस्ट्रेलिया। मतलब जो आयोजन हुआ था मिस यूनिवर्स चुनने का, वो कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो पहले ही ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा इजराइल के इलियट में। कहाँ हुआ था? इजराइल के इलियट में। तो ये कौन सा था? 2021 का था। कौन सा था? 2021 का था। और ये जो प्रतियोगिता थी तो वो कौन से नंबर की थी? सत्तरवें नंबर की प्रतियोगिता थी, ठीक है। कौन से नंबर की? सत्तरवें नंबर की प्रतियोगिता थी। और 2021 में जो मिस यूनिवर्स बनी थी वो कौन है? हरनाज संधू, ठीक है। कौन थी? हरनाज संधू। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा। फोर में हमसे पूछा गया है एंग्लो इंडियन के मनोनयन की प्रक्रिया किस अनुच्छेद में है? जो लोकसभा में एंग्लो इंडियन चुने जाते हैं उनकी जो प्रक्रिया है वो किस अनुच्छेद के तहत चुने जाते हैं? तो ऑप्शन ए ए में बोला गया है आर्टिकल ए तीन सौ इकतीस, बी में बोला गया है तीन सौ तैंतीस, सी में बोला गया है आर्टिकल तीन सौ चालीस, डी में बोला गया है आर्टिकल तीन सौ छप्पन। तो क्या है, भारत की जो संसद होती है उसमें दो एंग्लो इंडियन चुने जाते हैं। किसके अकॉर्डिंग चुने जाते हैं? तीन सौ इकतीस, आर्टिकल तीन सौ इकतीस के अकॉर्डिंग। लेकिन क्या है, अब अब इसको समाप्त कर दिया गया है, ठीक है। इस जो ये जो प्रथा चल रही थी एंग्लो इंडियन चुनने की, अब इसको क्या कर दिया गया? समाप्त कर दिया गया। अब एंग्लो इंडियन नहीं चुने जाते। तो इसको कब से हटाया गया? 20 जनवरी 2020 से इसे क्या कर दिया गया? समाप्त कर दिया गया, ठीक है। तो इस अब एंग्लो इंडियन नहीं चुने जाते, लेकिन पहले जब चुने जाते थे तो कौन से अनुच्छेद के अकॉर्डिंग चुने जाते थे? तीन सौ इकतीस के अकॉर्डिंग, यानी कि ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा। फाइव में हमसे पूछा गया है सी ए बी ई का फुल फॉर्म क्या होगा? सी ए बी ई का फुल फॉर्म पूछा गया है हमसे। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा हमारा केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा हमारा केंद्रीय शिक्षा चमन बोर्ड, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा केंद्रीय प्रमाणन बोर्ड और चौथा ऑप्शन हो जाएगा केंद्रीय शिक्षा कार्यकारी बोर्ड। तो क्या हो जाएगा हमारा पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्या C B C A V E की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड, यानी कि central advisory board of education, ठीक है। अगर इंग्लिश में पूछा जाए तो क्या हो जाएगा हमारा central advisory board of education, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1921 में हुई थी। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1921 में हुई थी, ठीक है। सी ए वी ई की फुल वो फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड, और स्थापना हुई थी 1921 में, यानी कि ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगले की तरफ पढ़ते हैं, यानी कि सिक्स की तरफ।
सिक्स में हमसे पूछा गया है, पराग अग्रवाल 2021 में किस कंपनी के सीईओ बनाए गए थे? मतलब पराग अग्रवाल को 2021 में कौन सी कंपनी का सीईओ नियुक्त किया गया था? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा हमारा ट्विटर का दू, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा फेसबुक, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा टिकटॉक, चौथा ऑप्शन हो जाएगा अमेजन। तो क्या हो जाएगा हमारा पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जो पराग अग्रवाल हैं वो किसके सीईओ बनाए गए थे 2021 में? ट्विटर के, ठीक है। किसके सीईओ? ट्विटर के। और ट्विटर इस प्लेटफॉर्म की स्थापना कब हुई थी? 2006 में, ठीक है। प्लेटफॉर्म की ट्विटर की स्थापना कब हुई थी? 2006 में। और 2021 में कौन बनाए गए थे ट्विटर के सीईओ? पराग अग्रवाल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा। सेवन में हमसे पूछा गया है कौन सा आर्टिकल आपातकाल से है। पहला ऑप्शन हो जाएगा आर्टिकल तीन सौ छप्पन, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा आर्टिकल 224, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा आर्टिकल 340, चौथा ऑप्शन हो जाएगा आर्टिकल 324। तो कौन सा आर्टिकल है जो आपातकाल के टाइम लगाया जाता है? तो हमारा आर्टिकल पहला ही करेक्ट हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? तीन सौ छप्पन। आर्टिकल क्या हो जाएगा हमारा? आपातकाल के टाइम लगाया जाता है। और भारत में, भारत का जो संविधान है उसमें क्या किया गया? आपातकाल के लिए तीन प्रकार के उल्लेख किए गए हैं। मतलब तीन आपातकाल के टाइम हम कौन-कौन से आर्टिकल, तीन आर्टिकल को लगा सकते हैं, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा? आर्टिकल तीन सौ बावन, आर्टिकल तीन सौ छप्पन और आर्टिकल तीन सौ साठ। और सभी को क्या है, अलग-अलग नियम लागू किए गए हैं कि कौन सा किस तरीके से लगाया जाएगा। तो क्या हो जाएगा हमारा तीन सौ बावन कब लगाया जाता है? जब भारत की सुरक्षा या फिर युद्ध या फिर बाहरी आक्रमण, कोई सशस्त्र विद्रोह होता है तब। कब लगाया जाएगा? तीन सौ बावन लगाया जाएगा अगर बाहरी कोई आक्रमण होता है तब। और तीन सौ छप्पन कब लगाया जाएगा? तीन सौ छप्पन जब लगाया जाएगा जब किसी राज्य के शासन में विफल संबंधित होती है, मतलब कोई विफलता दिखाई देती है तो क्या लगाया जाएगा हमारा? तीन सौ छप्पन लगाया जाएगा। और अगर वित्तीय आपात मालूम पड़ता है तो क्या लगाएगा? तीन सौ साठ। यानी कि तीन आर्टिकल हैं हमारे आपातकाल के लिए और तीनों ही क्या लगाए जाते हैं, अलग-अलग नियमों पे लागू किए जाते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, जो आर्टिकल हमारा लगाया जाता है आपातकाल में इस पे लिया गया तो कौन सा हो जाएगा? तीन सौ छप्पन हो जाएगा, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा। एट में हमसे पूछा गया है राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ है? ऑप्शन ए हो जाएगा पटियाला पंजाब में, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा मेरठ उत्तर प्रदेश में, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा हैदराबाद तेलंगाना में, चौथा ऑप्शन हो जाएगा मुंबई महाराष्ट्र में। तो क्या हो जाएगा हमारा ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पटियाला, यानी कि पंजाब में है राष्ट्रीय क्रीड़ा संस्थान पटियाला। कहाँ है? पंजाब में, ठीक है।
और इसे क्या कहते हैं? इसे और भी नाम से जाना जाता है। इसका क्या है? नेताजी सुभाष सुभाष राष्ट्रीय क्रीड़ा संस्थान। इसका और दूसरा नाम क्या बोला जाएगा हमारा? नेताजी सुभाष राष्ट्रीय क्रीड़ा संस्थान के नाम से भी इसको जाना जाता है। और ये क्या हो जाएगा? एशिया का सबसे बड़ा संस्थान हो जाएगा। एशिया का अगर पूछा जाए सबसे बड़ा क्रीड़ा संस्थान कौन सा है तो पटियाला पंजाब में है। वो क्या, और उसका नाम क्या है? नेताजी सुभाष राष्ट्रीय क्रीड़ा संस्थान, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा। नाइन में हमसे पूछा गया है सबसे पुराना वेद कौन है? मतलब कौन सा वेद है जो सबसे पुराना है? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा हमारा ऋग्वेद, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा सामवेद, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा अथर्ववेद, चौथा ऑप्शन हो जाएगा हमारा यजुर्वेद। ठीक है, तो हमारे कितने वेद हैं? कुल चार वेद हैं। उसमें से सबसे पुराना वेद हमसे पूछा गया है तो पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा हमारा? जो ऋग्वेद है वो संसार का सबसे प्राचीनतम वेद है। ठीक है, कौन सा? ऋग्वेद, जिसमें कि क्या है, दस मंडल हैं और एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त रखे गए हैं। ठीक है, जिसमें मंत्रों मंत्रों द्वारा क्या किया गया है, देवताओं की स्मृति को बताया गया है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, बाकी जो अन्य वेद हैं हमारे वो नए वेद हैं, मतलब इससे नए वेद हैं, लेकिन सबसे पुराना वेद अगर पूछा जाएगा तो हमारा क्या हो जाएगा, ऋग्वेद हो जाएगा। ठीक है, तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा। टेन में हमसे पूछा गया है मनुष्य द्वारा प्रयोग की जाने वाली प्रथम धातु निम्नलिखित में से कौन सी थी? तो जो मनुष्य थे उन्होंने सबसे पहले धातु के रूप में किसको प्रयोग किया गया था? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा रजत को, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा कांस्य को, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा हमारा तावा, चौथा ऑप्शन हो जाएगा हमारा लोहा। तो क्या हो जाएगा हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्या प्रयोग किया गया था? सबसे पहले तावा प्रयोग किया गया था। मतलब मनुष्यों द्वारा जो प्रयोग की गई थी प्रथम धातु वो क्या कहलाएगी हमारी? तावा कहलाएगी। इसीलिए क्या हुआ था, ताम्रपाषाण काल में इसको प्रयोग किया गया था, इसीलिए उसको ताम्रपाषाण काल कहा जाने लगा। ठीक है, क्या कहा जाने लगा? ताम्रपाषाण काल कहा जाने लगा, जिससे तावे का प्रयोग करके इन्होंने क्या क्या बनाया था, कुल्हाड़ियाँ बनाई थी, तलवार बनाई थी। ठीक है, इस तरीके की चीज़ें बनाई थी। तो क्या हुआ, सबसे पहले इन्होंने क्या किया था, तावा प्रयोग किया था। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है हमारा। इलेवन में हमसे पूछा गया है मदर टेरेसा का जन्म किस देश में हुआ था? तो क्या हो जाएगा हमारा, पहला ऑप्शन हो जाएगा भारत में, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा आयरलैंड में, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा इंग्लैंड में और चौथा ऑप्शन हो जाएगा मेसिडोनिया। ठीक है, तो जो मदर टेरेसा का जन्म हुआ था वो कहाँ हुआ था? तो कहाँ हुआ था? मेसिडोनिया में। कहाँ हुआ था? मेसिडोनिया में, यानी कि डी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। और कब हुआ था अगर डेट पूछी जाएगी तो इनका जन्म हुआ था 26 अगस्त 1910 को। कि कब हुआ था? 26 अगस्त 1910 को हुआ था। और ये इनको कई सारे जैसे कि नोबेल पुरस्कार, पद्मश्री, भारत रत्न से भी नवाजा गया है। तो ये डेट्स भी पूछ सकते हैं।
तो अगर पूछा जाएगा कि इनको नोबेल पुरस्कार कब मिला था तो वो मिला था 1979 में, ठीक है। और पद्मश्री मिला था 1962 में और भारत रत्न मिला था 1980 में, ठीक है। ये ये इनके लिए क्या है, इनकी विशेषताएं हो जाएंगी या फिर इनके इम्पॉर्टेंट बातें हो जाएंगी इनके तहत जो कि हमें याद रखनी है, ठीक है। फिलहाल इनका जन्म कब हुआ था? मेसिडोनिया में हुआ था और 26 अगस्त 1910 को हुआ था, ठीक है। ये चीज़ ज़्यादा याद रखने वाली है तो आप लोग इसको ध्यान रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा। ट्वेल्व में हमसे पूछा गया है संतुलित आहार की न्यूनतम मात्रा क्या है? ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा पौष्टिकता की मात्रा, बी हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट की मात्रा, सी हो जाएगा प्रोटीन की मात्रा, डी हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा हमारा ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? संतुलित आहार क्या कहलाता है? पौष्टिकता की मात्रा, यानी कि न्यूनतम मात्रा क्या होगी? पौष्टिकता की मात्रा संतुलित आहार में, ठीक है, जिसमें कुछ के निश्चित क्या होती है मात्रा में कैलोरी, प्रोटीन, खनिज, विटामिन सभी चीज़ें पाई जाती हैं, तो वो क्या कहलाएगी? पौष्टिकता की मात्रा कहलाएगी, ठीक है। पहला ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है हमारा। थर्टीन में हमसे पूछा गया है कुचिपुड़ी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? पहला ऑप्शन हो जाएगा तमिलनाडु, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा केरल, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा आंध्र प्रदेश और चौथा ऑप्शन हो जाएगा हमारा कर्नाटक। तो जो कुचिपुड़ी है वो कहाँ का नृत्य हो जाएगा हमारा? आंध्र प्रदेश का, यानी कि थर्ड ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और केरल का जो हो जाएगा हमारा शास्त्रीय नृत्य वो क्या हो जाएगा? मोहिनीअट्टम हो जाएगा। तमिलनाडु का क्या हो जाएगा? भारत भरतनाट्यम हो जाएगा। और हमारा कर्नाटक का हो जाएगा, कर्नाटक का हमारा क्या हो जाएगा? तो कर्नाटक का भी हमारा क्या हो जाएगा? भरतनाट्यम हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से और भी हो जाएंगे, जैसे हमारा असम का सत्रिया होता है, उड़ीसा का उड़ीसी होता है, ठीक है। इस तरीके से सभी के क्या होते हैं? शास्त्रीय नृत्य होते हैं। और हमारा उत्तर प्रदेश का क्या हो जाएगा? कथक हो जाएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमें अपने यहाँ का तो पता ही होना चाहिए, बाकी अन्य राज्यों के भी बेसिक सी चीज़ें ये पता होनी चाहिए। यानी कि हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कुचिपुड़ी कहाँ का शास्त्रीय नृत्य हो जाएगा हमारा आंध्र प्रदेश का, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर फोर्टीन है हमारा। फोर्टीन में हमसे पूछा गया है दिम्फू किस देश की राजधानी है, ठीक है। जो दिफू थिफू है, थिम्पू किस देश की राजधानी हो जाएगी हमारी? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा हमारा भूटान, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा हमारा भारत, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा हमारा नेपाल, चौथा ऑप्शन हो जाएगा श्रीलंका। तो जो थिम्पू है वो कहाँ की राजधानी हो जाएगी हमारी? भूटान की, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। भूटान की राजधानी क्या क्या हो जाएगी हमारी? थिम्पू हो जाएगी। भारत की राजधानी सभी को पता है नई दिल्ली हो जाएगी। नेपाल की राजधानी काठमांडू हो जाएगी। श्रीलंका की राजधानी क्या हो जाएगी? जयवर्धनपुरम हो जाएगी, ठीक है। क्या हो जाएगी? जयवर्धनपुरम हो जाएगी, यानी कि हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। थिम्पू किसकी राजधानी है? भूटान की। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है हमारा। फिफ्टीन में हमसे पूछा गया है 1921 में पहली बार पूर्ण स्वराज की मांग किसने की थी? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा ए ओ ह्यूम ने, बी ऑप्शन हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू ने, सी ऑप्शन हो जाएगा मौलाना हसर, हसरत मोहानी ने, डी ऑप्शन हो जाएगा मौलाना मोहम्मद अली ने। तो क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। किसने की थी? मौलाना हसरत मोहानी ने। ठीक है, किसने की थी? मौलाना हसरत मोहानी ने। क्या की थी? पूर्ण स्वराज की मांग, यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है हमारा। सिक्सटीन में हमसे पूछा गया है, किस क्षेत्र में योगदान के लिए सत्यजीत रे पुरस्कार दिया जाता है? तो कौन से, कौन सा क्षेत्र है जिसमें सत्यजीत रे पुरस्कार दिया जाता है? पहला ऑप्शन हो जाएगा निर्देशन, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा गायन, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा निर्माण, चौथा ऑप्शन हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्या, कौन सा ऑप्शन? पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। किसमें दिया जाता है? निर्देशन में, यानी कि जो सत्यजीत पुरस्कार दिया जाता है वो निर्देशन में दिया जाता है, यानी कि फिल्म निर्देशन में दिया जाता है। ठीक है, सत्यजीत पुरस्कार, तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है हमारा। सेवनटीन में हमसे पूछा गया है, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? पहला ऑप्शन हो जाएगा अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा थॉमस एडिसन ने, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा बेंजामिन फ्रैंकलिन ने, चौथा ऑप्शन हो जाएगा जेम्स वाट ने। तो किसने किया था हमारा? पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। टेलीफोन का जो आविष्कार किया था वो किसने किया था? अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने। कब किया था? दो जून 1875 को। कब किया था? दो जून 1875 को किया था। और किसने किया था? अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन हो जाएगा हमारा। एटीन में हमसे पूछा गया है, बौद्ध धर्म में त्रिरत्न का क्या अर्थ था? बौद्ध धर्म में जो त्रिरत्न थे उनका क्या अर्थ था? तो पहला ऑप्शन दिया है हमारा त्रिपिटक, दूसरा ऑप्शन हो, हो जाएगा हमारा बुद्ध धर्म संघ, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा हमारा सत्य अहिंसा करुणा, चौथा ऑप्शन हो जाएगा शैल समाधि संघ। तो ऑप्शन हमारा बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्या था उनका अर्थ? बुद्ध धम्म संघ। ठीक है, वो बोला गया था बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि, तो उसी का अर्थ पूछा गया है। तो वही क्या हो जाएगा हमारा? बुद्ध धम्म और संघ। ठीक है, तो क्या हो जाएगा हमारा? बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है हमारा। नाइनटीन में हमसे पूछा गया है, लाख किससे किससे प्राप्त होता है? लाख जो है वो किससे प्राप्त होता है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा पेड़ों की छाल से, बी हो जाएगा कीटों के शरीर के स्रावण से, सी हो जाएगा कीटों के मल पदार्थों से, डी हो जाएगा कीटों के अंडाशय से। तो क्या हो जाएगा हमारा? बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्या लाख किससे प्राप्त होता है? कीटों के शरीर के स्रावण से। ठीक है, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है हमारा।
ट्वेंटी में हमसे पूछा गया है वीसी राय अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? पहला ऑप्शन हो जाएगा संगीत, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा खेल, तीसरा ऑप्शन तीसरा ऑप्शन हो जाएगा हमारा चिकित्सा और चौथा ऑप्शन हो जाएगा साहित्य। तो क्या हो जाएगा बीसी राय जो अवार्ड है वो किस क्षेत्र में दिया जाता है? चिकित्सा के क्षेत्र में, ठीक है? किस क्षेत्र में? चिकित्सा के क्षेत्र में, यानी कि हमारा सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है हमारा। ट्वेंटी वन में हमसे पूछा गया है पहली औद्योगिक क्रांति कहाँ हुई थी? पहला ऑप्शन हो जाएगा चीन में, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा इंग्लैंड में, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा अमेरिका, चौथा ऑप्शन हो जाएगा जापान। तो कहाँ हुई थी हमारी? इंग्लैंड में। पहली जो औद्योगिक क्रांति हुई थी वो कहाँ हुई थी? इंग्लैंड में। कब हुई थी? अठारहवीं शताब्दी में हुई थी और कहाँ हुई थी? इंग्लैंड में हुई थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा question number twenty two. Twenty two में हमसे पूछा गया है इंटरनेट ब्राउज़र कौन सा नहीं है? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा हमारा लेआउट लेआउट, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा ओपेरा मिनी, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा हमारा फायरफॉक्स, चौथा ऑप्शन हो जाएगा क्रोम। तो कौन सा है जो ब्राउज़र नहीं है, इंटरनेट ब्राउज़र नहीं है? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा क्या है? लेआउट हमारा क्या है? लेआउट हमारा क्या है? इंटरनेट ब्राउज़र नहीं है, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है। ट्वेंटी थ्री में हमसे पूछा गया है स्कूल शिक्षा से संबंधित है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा एन सी आर टी, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा यू जी सी, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा एन सी टी ई और चौथा ऑप्शन हो जाएगा आर सी आई। तो स्कूल शिक्षा से क्या संबंधित है? एन सी आर टी, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद, ठीक है, यानी कि national council education research training, ठीक है। तो क्या हो जाएगा हमारा? पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। तो ट्वेंटी फोर में हमसे पूछा गया है एन एच टू की तुलना में आधक C O C double O H समूह वाले अमीनो अम्ल को अमीनो अम्ल कहा जाता है। मतलब सी ओ ओ एच वाले समूह के अमीनो अम्ल को क्या कहा जाता है? तो क्या हो जाएगा हमारा? पहला ऑप्शन हो जाएगा क्षारीय बेसिक, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा उदासीन यानी कि न्यूट्रल, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा अम्लीय यानी कि एसिडिक, चौथा ऑप्शन हो जाएगा उभयधर्मी यानी कि एम्फोटेरिक, ठीक है। तो क्या कहा जाएगा? ऑप्शन हमारा सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्या कहा जाएगा? एसिडिक यानी कि अम्लीय कहा जाएगा, यानी कि अम्लीय कहा जाएगा, ठीक है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है हमारा। ट्वेंटी फाइव में हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा एक थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है?
इनमें से कौन सा क्या है? थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है, यानी कि प्लास्टिक के अलग अलग प्रकार होते हैं तो उसमें से थर्मोसेटिंग प्लास्टिक कौन सा है? तो क्या हो जाएगा हमारा? पहला हो जाएगा पॉलीथीन, दूसरा हो जाएगा हमारा बेकेलाइट, तीसरा हो जाएगा हमारा पीवीसी, तीसरा और चौथा हो जाएगा हमारा पॉलिस्टर, ठीक है? तो क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन जो है वो डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि क्या होगा हमारा थर्मोसेटिंग प्लास्टिक क्या हो, क्या माना जाएगा? पॉलिस्टर, ठीक है? ऑप्शन हमारा डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है हमारा। ट्वेंटी सिक्स में हमसे पूछा गया है माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? ए ऑप्शन हो जाएगा जुंको तेवेई तेवेई, दूसरा हो जाएगा बछेंद्री पाल, तीसरा हो जाएगा हमारा तेनजिंग नोर्गे, चौथा हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा हमारा जो ऑप्शन हो जाएगा माउंट एवरेस्ट पर जो पहली महिला थी चढ़ने वाली वो कौन थी? जुंको तेवेई, ठीक है? जो पहली महिला चढ़ने वाली थी वो कौन हो जाएंगे? जुंको तेवेई, यानी कि पहला ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेंटी सेवन है। ट्वेंटी सेवन में हमसे पूछा गया है एन सी टी ई की स्थापना सरकार के किस अधिनियम के द्वारा हुई थी? ऑप्शन ए हो जाएगा उन्नीस सौ तिरानवे, बी हो जाएगा उन्नीस सौ चौरानवे, सी हो जाएगा उन्नीस सौ पचानवे, डी हो जाएगा उन्नीस सौ छियानवे। तो क्या हो जाएगा हमारा ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एन सी टी ई की जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी, यानी कि पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। किस अधिनियम के तहत हुई थी ये पूछा गया है। तो एन सी टी की जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ तिरानवे को हुई थी, मतलब सत्रह अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को हुई। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा हमारा? ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह हो जाएगा हमारा। इसमें बोला गया है हमसे फेफड़ों की बाहरी आवरण परत को क्या कहते हैं? पहला हो जाएगा फुफ्फुस श्रावण, दूसरा हो जाएगा श्लेष्म झिल्ली, तीसरा तीसरा जो हो जाएगा हमारा श्वसन क्या हो जाएगा नलियाँ, चौथा हो जाएगा ब्रोनियल, ठीक है ब्रोकनियल। तो क्या हो जाएगा हमारा पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जो फेफड़ों से बाहरी आवरण परत होती है उसको क्या कहते हैं? फुफ्फुस स्राव, ठीक है फुफ्फुस सावरण, ठीक है क्या कहते हैं? फुफ्फुस सावरण, यानी कि ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्या बोलेंगे? फुफ्फुस सावरण। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है हमारा। नंबरिंग गड़बड़ हो गई थी बीच में, कोई बात नहीं। ट्वेंटी नाइन में हमसे पूछा गया है बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर को भारत रत्न कब दिया गया था? तो भीमराव अंबेडकर जो है उनको भारत रत्न से कब नवाजा गया था? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा उन्नीस सौ बावन में, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा उन्नीस सौ छिहत्तर में, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा हमारा उन्नीस सौ छियासी में, चौथा ऑप्शन हो जाएगा उन्नीस सौ नब्बे में। तो क्या हो जाएगा हमारा डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कब नवाजा गया था? उन्नीस सौ नब्बे में, यानी कि डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस है हमारा। तीस में पूछा गया है, उर्दू के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 किसे दिया गया? पहला हो जाएगा मुनव्वर राणा, दूसरा हो जाएगा चंद्रभान खया, ख़याल, तीसरा हो जाएगा सलमान रुश्दी, चौथा हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा हमारा, कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, चंद्रभान ख़याल। 2021 में किसे दिया गया साहित्य अकादमी पुरस्कार? किसे दिया गया? चंद्रभान ख़याल को 2021 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया था, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है। थर्टी वन में हमसे पूछा गया है, पूर्णतावाद क्या है? पहला ऑप्शन हो जाएगा व्यक्ति की चिंता की विशेषता, दूसरा हो जाएगा आत्म मूल्यांकन, तीसरा हो जाएगा एक व्यापक व्यक्तित्व शैली, चौथा हो जाएगा उपयुक्त सभी। तो क्या हो जाएगा हमारा डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी। पूर्णतावाद क्या हो जाएगा? व्यक्ति की चिंता भी होगा, आत्म मूल्यांकन भी होगा और व्यक्ति की व्यापकता भी होगा। तो यानी कि हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है हमारा। थर्टी टू में हमसे पूछा गया है, सत्यार्थ प्रकाश किसकी रचना है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा स्वामी विवेकानंद की, बी हो जाएगा स्वामी दयानंद सरस्वती की, सी हो जाएगा राजा राममोहन राय की, डी हो जाएगा मालवीय जी की। तो जो सत्यार्थ प्रकाश है वो किसकी रचना हो जाएगी हमारे स्वामी विवेकानंद की, ठीक है। क्या हो जाएगी? स्वामी विवेकानंद की रचना हो जाएगी, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और ये जो है मूल रूप से हिंदी में लिखी गई है और कब लिखी गई थी? 1875 में। किसने लिखी थी? सत्या सत्यार्थ प्रकाश द्वारा 1875 में लिखी गई थी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है हमारा। थर्टी थ्री में हमसे पूछा गया है, ई संजीवनी की शुरुआत कब की गई? पहला हो जाएगा नवंबर दो हज़ार उन्नीस में, दूसरा हो जाएगा जनवरी 2021 में, तीसरा हो जाएगा मार्च 2021 में, चौथा हो जाएगा दिसंबर 2022 में। तो कब की गई थी हमारी जो ई संजीवनी की शुरुआत? तो नवंबर 2019 में, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ई संजीवनी की शुरुआत कब की गई थी? नवंबर 2019 में। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है हमारा। थर्टी फोर में हमसे पूछा गया है, हिंदी का पाणिनि किसे कहा जाता है? पहला ऑप्शन हो जाएगा पंडित कामता प्रसाद गुरु को, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा हमारा आचार्य किशोरी दास वाजपेयी को, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा अंबिका दत्त व्यास को, चौथा ऑप्शन हो जाएगा रा, राहुल सांकृत्यायन को। तो क्या हो जाएगा? बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। हिंदी के जो पाणिनि बोले जाते हैं वो आचार्य किशोरी दास वाजपेयी को बोला जाता है हिंदी के पाणिनि, ठीक है। ऑप्शन हमारा बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो क्या हो जाएगा हमारा? बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यानी कि हिंदी के जो पाणिनि हैं वो आचार्य किशोरी दास वाजपेयी को बोला जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा थर्टी फाइव है। थर्टी फाइव में हमसे पूछा गया है, थर्टी फाइव में हमसे पूछा गया है अकुश और क्यूड दोनों में शामिल देशों, देश कौन से हैं? ठीक है, इन दोनों संस्थाओं में कौन कौन से देश शामिल हैं? तो क्या हो जाएगा हमारा? पहला हो जाएगा भारत, दूसरा अमेरिका, तीसरा जापान, चौथा इंग्लैंड। तो कौन सा हो जाएगा? अमेरिका है जो दोनों संस्थाओं में शामिल है, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है हमारा। थर्टी सिक्स में हमसे बोला गया है, मिड डे मील योजना का परिवर्तित नाम पोषण मिशन कब किया गया? जो मिड डे मील योजना है, अब उसका नाम परिवर्तित कर दिया गया है और उसको क्या बोला गया है? पोषण मिशन योजना, ठीक है? तो इसको कब परिवर्तित किया गया था ये हमसे पूछा है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा अट्ठाईस सितंबर 2021 को, दूसरा हो जाएगा 10 अगस्त 2021 को, तीसरा हो जाएगा 20 जुलाई 2022 को, चौथा हो जाएगा 28 जून 2022 को, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पहला ऑप्शन क्या है? 28 सितंबर 2021 को क्या किया गया है? मिड डे मील योजना का नाम परिवर्तित करके पोषण मिशन योजना कर दिया गया। तो यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है। थर्टी सेवन में हमसे पूछा गया है, सबसे बड़ी कुश्ती अकेडमी दिल्ली में किस संस्था के द्वारा बनाई, बनाया जा रहा है? ठीक है तो सबसे बड़ा जो कुश्ती अकेडमी है वो कहाँ बनाया जा रहा है? दिल्ली में बनाया जा रहा है और किस संस्था के द्वारा बनाया जा रहा है? तो वो देख लेते हैं हम। पहला ऑप्शन हो जाएगा भारतीय कुश्ती संघ के द्वारा, दूसरा हो जाएगा भारतीय खेल प्राधिकरण, तीसरा हो जाएगा भारतीय रेल, चौथा हो जाएगा दिल्ली सरकार। तो क्या हो जाएगा हमारा सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। किसके द्वारा बनाया जाता है? भारतीय रेल के द्वारा बनाया जाता है, बनाया जा रहा है। ठीक है, तो ऑप्शन हमारा सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। थर्टी एट क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। थर्टी एट में बोला गया है, चार जनवरी 2022 को भारतीय रिजर्व बैंक ने किस विभाग की स्थापना की? पहला ऑप्शन हो जाएगा भुगतान और निपटान प्रणाली, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा जांच और सक्रियता विभाग, चौ तीसरा ऑप्शन हो जाएगा आयात निर्यात संरक्षण विभाग, चौथा हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा? चार जनवरी 2022 को क्या हुआ था? पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, भुगतान एवं निपटान प्रणाली की स्थापना की गई थी। कब की गई थी? चार जनवरी 1922 को। अगले क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है हमारा। थर्टी नाइन में हमसे पूछा गया है डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? पहला ऑप्शन हो जाएगा जेनेवा में, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा न्यूयॉर्क में, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा हमारा वाशिंगटन में, चौथा ऑप्शन हो जाएगा मलेशिया में। तो क्या हो जाएगा हमारा डब्ल्यू एच ओ का जो मुख्यालय हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा जेनेवा, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? जेनेवा में, ठीक है, और यानी कि पहला ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी मतलब फोर्टी है हमारा। फोर्टी में हमसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? सार्क एक संस्था है जिसका सदस्य इनमें से कौन सा देश नहीं है? पहला ऑप्शन हो जाएगा भूटान, दूसरा थाईलैंड, तीसरा बांग्लादेश, चौथा मालदीव। तो कौन सा हो जाएगा? थाईलैंड जो है वो हमारा सार्क का देश सार्क में शामिल नहीं है। और क्या हो जाएगा, बाकी जो देश हैं वो सारे ही सार्क में शामिल हैं। कितने देश शामिल हैं? आठ देश शामिल हैं। और उनके नाम हम देख लेते हैं कौन कौन से हो जाएंगे। हमारा बांग्लादेश हो जाएगा, भूटान हो जाएगा, भारत हो जाएगा, मालदीव हो जाएगा, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका, यानी कि आठ देश जो हैं वो हमारे शामिल हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन हो जाएगा हमारा। फोर्टी वन में हमसे पूछा गया है, भारत में बच्चों का यौन अपराधों से संरक्षण अधिनियम कब अधिनियमित किया गया था? पहला ऑप्शन हो जाएगा उन्नीस सौ पचासी में, दूसरा उन्नीस सौ छियासी, तीसरा दो हज़ार बारह और चौथा दो हज़ार तेरह। तो यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कब किया गया था? दो हज़ार बारह में। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number forty two, forty two में हमसे पूछा गया है, चार जनवरी दो हज़ार बीस को भारतीय रिजर्व बैंक ने किस विभाग की स्थापना की? पहला ऑप्शन हो जाएगा वित्तीय प्रौद्योगिकी, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा लोन विभाग की, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा इंटरनेट विभाग की, चौथा ऑप्शन हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो चार जनवरी दो हज़ार बाईस को किसकी स्थापना की गई थी? वित्तीय प्रौद्योगिकी की, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। किसकी? वित्तीय प्रौद्योगिकी की। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है। फोर्टी थ्री में हमसे पूछा गया है, भारत ने सबसे ज़्यादा निर्यात किस वित्तीय वर्ष में किया? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा 2018 से 19 में, दूसरा हो जाएगा 19 से 20 में, तीसरा हो जाएगा 20 से 21 में, चौथा हो जाएगा हमारा 21 से 22 में। तो क्या हो जाएगा हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। सबसे ज़्यादा जो निर्यात हुआ है तो वो कब हुआ है? 21 से 22 में, यानी कि जो वित्तीय वर्ष हुआ है, वित्तीय वर्ष में जो सबसे ज़्यादा निर्यात हुआ है वो हुआ है 21 से 22 में, यानी कि हमारा डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है। फोर्टी फोर में हमसे पूछा गया है, विश्व की सबसे लंबी सुरंग जो कि दस हज़ार फुट की ऊंचाई पर स्थित है, जो कहाँ स्थित है? तो वो सुरंग का सुरंग पूछा है, वो कौन सी सुरंग हो जाएगी हमारी? तो पहला हो जाएगा पीर पंजाल सुरंग, दूसरा हो जाएगा अटल टनल, तीसरा हो जाएगा हमारा चेनानी नाशरी सुरंग, चौथा हो जाएगा उपयुक्त सभी। तो हमसे ये पूछा है कि जो सबसे ऊंची टनल है, मतलब सबसे लंबी टनल है, यानी कि सबसे लंबी जो सुरंग है वो दस हज़ार फुट लंबी है, ऊंचाई है उसकी, तो वो कहाँ कौन सी सुरंग हो जाएगी हमारी? अटल टनल, यानी कि सबसे जो लंबी सुरंग है वो कौन सी हो जाएगी? अटल टनल। और इसको क्या है, बर्ड बुक में भी शामिल किया गया है, इसीलिए क्योंकि ये सबसे लंबी सुरंग हो जाएगी, दुनिया की सबसे लंबी सुरंग हो जाएगी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है। फोर्टी फाइव में हमसे पूछा गया है, भारत की किस नदी को वृद्धा वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा कृष्णा, दूसरा हो जाएगा गोदावरी, तीसरा हो जाएगा कावेरी, चौथा हो जाएगा नर्मदा। तो कौन सी नदी को वृद्ध गंगा कहते हैं? गोदावरी को, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है। फोर्टी सिक्स में हमसे पूछा गया है, तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स हो जाएगा हमारा, सर्वम दुखम जैसे सार्वभौमिक सत्य को किस धर्म के लिए के द्वारा बताया गया है? पहला ऑप्शन हो जाएगा जैन धर्म के द्वारा, दूसरा हो जाएगा हिंदी धर्म के द्वारा, तीसरा हो जाएगा बौद्ध धर्म, चौथा हो जाएगा सिख धर्म। तो क्या हो जाएगा हमारा जो ऑप्शन हो जाएगा वो हमारा सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कौन से धर्म के द्वारा बताया गया? बौद्ध धर्म के द्वारा बताया गया है, यानी कि हमारा थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है। फोर्टी सेवन में हमसे पूछा गया है विश्व वन दिवस कब मनाया जाता है? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा तीस जनवरी, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा इक्कीस मार्च, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा सात अप्रैल, चौथा ऑप्शन हो जाएगा दो जुलाई। विश्व वन दिवस कब मनाया जाता है हमारा? तो इक्कीस मार्च को मनाया जाता है, सभी को पता होगा, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कब मनाया जाता है? इक्कीस मार्च को मनाया जाता है, यानी कि बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है हमारा। फोर्टी एट में हमसे पूछा गया है विश्व संगीत दिवस कब मनाया जाता है? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा हमारा इक्कीस जून, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा बाईस जून, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा पच्चीस जून, चौथा ऑप्शन हो जाएगा अट्ठाईस जून। तो विश्व संगीत दिवस कब मनाया जाता है हमारा? इक्कीस जून को, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन हो जाएगा हमारा। फोर्टी नाइन में हमसे पूछा गया है विश्व स्वास्थ्य दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? पहला ऑप्शन हो जाएगा एक अप्रैल, दूसरा सात अप्रैल, फिर पंद्रह अप्रैल और बाईस अप्रैल। तो विश्व स्वास्थ्य दिवस जो हम मनाते हैं वो हमारा मनाया जाता है सात सात अप्रैल को, यानी कि बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। कब मनाया जाता है? सात अप्रैल को मनाया जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number forty sorry fifty हो जाएगा हमारा। फिफ्टी में हमसे पूछा गया है उर्वशी के लेखक कौन है? पहला ऑप्शन हो जाएगा मुल्कराज आनंद, दूसरा हो जाएगा भरत मुनि, तीसरा हो जाएगा रामधारी सिंह दिनकर, चौथा हो जाएगा कालिदास। तो क्या हो जाएगा हमारा उर्वशी के लेखक कौन हो जाएंगे? रामधारी सिंह दिनकर, यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उर्वशी किसकी रचना हो जाएगी? रामधारी सिंह दिनकर की, तो सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। कल फिर मिलेंगे हमारी इसी क्लास के साथ, ऐसे ही क्वेश्चंस के साथ। आप लोग हमारे साथ जुड़ते रहिए और हमें सपोर्ट करते रहिए और अपनी प्रैक्टिस को बरकरार रखिए। और हमारे चैनल से आप लोग को प्रीवियस ईयर पेपर भी प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, उनको लेते रहिए और लगाते रहिए, जिससे कि आपकी प्रैक्टिस और ज़्यादा अच्छी होती रहेगी। तो चलिए, thanks for watching, bye bye.